नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
अजित पवार के महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री बनने की बात एक बार फिर सुर्खियों में है। दरअसल यह इच्छा उनकी छियासी साल की मां आशा पवार ने मीडिया के सामने जताई है। आशा पवार रविवार को महाराष्ट्र में हुए ग्राम पंचायत चुनाव में वोट डालने आई थी। आशा ने कहा कि अब मेरा आखिरी समय ही है, इसलिए लगता है मेरे जिंदा रहते मेरा बेटा मुख्यमंत्री बने, लेकिन लोगों का कुछ नहीं कह सकते। बारामती में सब हमारे ही हैं, वहाँ सब लोग अजित से प्रेम करते हैं। जुलाई 2023 में अजित एनसीपी के 40 विधायकों के साथ महाराष्ट्र की शिंदे सरकार में शामिल हो गए थे। गठबंधन सरकार में उन्हें डिप्टी CM भी बनाया गया है। शरद से अलगाव के बाद अजित ने दावा किया था कि एनसीपी का बहुमत उनके पास है, इसलिए पार्टी के नाम और सिंबल पर उनका अधिकार है। अजित ने 30 जून को चुनाव आयोग से याचिका दायर कर एनसीपी पार्टी के नाम और चुनाव चिन्ह पर दावा किया था। दूसरी तरफ शरद पवार ने पार्टी छोड़कर जाने वाले नौ मंत्रियों समेत 31 विधायकों को अयोग्य घोषित करने की मांग की है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।